Rahul Gandhi की लोकसभा सदस्यता रद्द करने के खिलाफ कांग्रेस आज देश भर में संकल्प सत्याग्रह कर रही है। पार्टी के सभी बड़े नेता और कार्यकर्ता सभी राज्यों में जिला और ब्लॉक स्तर पर महात्मा गांधी की प्रतिमा के सामने प्रदर्शन कर रहे हैं। इस बीच Rahul Gandhi ने अपने ट्विटर हैंडल पर अपना बायो बदल दिया है। अपने बायो में राहुल ने Dis'Qualified MP लिखा है। तो कैसे राहुल Modi sarkar के सामने बड़ी चुनौती पेश कर रहे हैं, देखते हैं ये रिपोर्ट।
आज Rahul Gandhi ने अपने ट्विटर प्रोफाइल के बायो में बड़ा बदलाव किया है। राहुल ने Dis'Qualified MP लिखा है, जो bjp सरकार के मुंह पर एक बड़ा तमाचा है। ट्विटर प्रोफाइल में इस बदलाव से राहुल ने देश और दुनिया को ये संदेश दिया है कि उनके साथ बड़ी ही नाइंसाफी की गई है। वैसे तो ये कोई पहला मौका नहीं है। इससे पहले जब सूरत कोर्ट ने Rahul Gandhi को मोदी सरनेम टिप्पणी पर दोषी करार करते हुए दो साल की सजा सुनाई थी, तो उसके बाद कांग्रेस ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट्स पर प्रोफाइल फोटो बदल डाली थी। उसके बाद तमाम कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं ने इसी फोटो को अपने प्रोफाइल बनाना शुरू कर दिया था। कांग्रेस ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया मंच जैसे ट्विटर, Facebook और इंस्टाग्राम के अकाउंट्स में नई प्रोफाइल फोटो लगाई थी। यह black and white photo Rahul Gandhi की bharat jodo यात्रा के दौरान की है, जिस पर लिखा है, डरो मत। कांग्रेस के नेताओं ने Rahul Gandhi पर फैसला आते ही अपनी प्रोफाइल फोटो चेंज कर दी। यही नहीं, कांग्रेस पार्टी ने अपने आधिकारिक ट्विटर पर और इंस्टाग्राम हैंडल की डीपी भी बदल दी थी। इन सब पर Rahul Gandhi की ब्लैक एंड व्हाइट तस्वीर लग गई थी। तस्वीर में लिखा है, डरो मत। Rahul Gandhi ने सूरत कोर्ट के फैसले के फौरन बाद ट्वीट कर स्वतंत्रता सेनानियों भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को उनके शहीदी दिवस पर श्रद्धांजलि देते हुए कहा था, भारत माता के इन वीर सपूतों से सत्य और साहस पर टिके रहकर देश के लिए निडर होकर लड़ना सीखा है। आज जब कांग्रेस कार्यकर्ता और नेता राहुल के समर्थन में एकजुट होकर Modi sarkar के खिलाफ जमीन पर उतरे हैं, उस बीच राहुल के अपने Twitter Bio में बदलाव करना और खुद को Dis'Qualified MP बताना Modi sarkar के सामने एक बड़ी चुनौती पेश करने जैसा है। यानी राहुल ने एक बार फिर साफ कर दिया है कि वो डरने वाले नहीं हैं। db live ki report.